हाय दोस्तों, आज मैं आपको आज की डेट के अकॉर्डिंग 15000 में मिलने वाले तीन बेस्ट स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा, जिनमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले, 65 वाट की फास्ट चार्जिंग, पावरफुल गेमिंग और ज़बरदस्त कैमरा मिलने वाला है। वैसे तो 15000 की रेंज में बहुत सारे फ़ोन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन हमने काफ़ी रिसर्च करके आप लोगों के लिए तीन बेस्ट फ़ोन लेके आया है, जिनमें आपको स्मूथ गेमिंग, ज़बरदस्त कैमरा और डिस्प्ले मिलती है। और I am sure कि आप अगर ये वीडियो देखेंगे तो आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। और अभी के टाइम में दोस्तों फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे सेल भी चल रहा है, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको डिस्काउंट भी देखने को मिल जाता है। तो बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं हमारे तीसरे फ़ोन के साथ। तो तीसरा फ़ोन हमारे लिस्ट में है दोस्तों Redmi Note 10s। ये फ़ोन दोस्तों उन लोगों के लिए है जिन्हें Redmi या फिर Mi का ही फ़ोन चाहिए 15000 की रेंज में। इस फ़ोन में आपको I P fifty three की रेटिंग देखने को मिल जाती है, जो वाटरप्रूफ तो नहीं है, लेकिन अगर थोड़े बहुत पानी के छींटे आपके फ़ोन के ऊपर गिर जाते हैं तो आपका फ़ोन ख़राब नहीं होगा, सर्वाइव कर जाएगा। फ़ोन की डिस्प्ले काफ़ी तगड़ी दी गई है, यहाँ पे आपको full H D plus super AMOLED display देखने को मिल जाती है पंच होल के साथ, और प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 3 का इस्तेमाल किया गया है। इस फ़ोन की पीक ब्राइटनेस दोस्तों 1100 निट्स की है। अगर काफ़ी तेज़ धूप में भी आप इस फ़ोन को यूज़ करोगे तो काफ़ी डिस्प्ले जो है विजिबल होगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बैक में पॉलीकार्बन बॉडी आपको देखने को मिल जाती है, साथ में क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, और ये phone side mounted fingerprint scanner के साथ आता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G ninety five का प्रोसेसर दिया गया है, जो काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकता है। ये फ़ोन छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी स्टोरेज और छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के दो वेरिएंट के साथ अवेलेबल है। और अच्छी बात यह भी है कि इसमें आपको micro S D card slot जो है डेडिकेटेड देखने को मिल जाता है। वैसे डे टू डे यूज़ में दोस्तों ये आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकता है। वहीं पे कैमरास की बात करें तो इस फ़ोन में रियर साइड में क्वाड कैमरा का सेटअप दिया गया है, जिसमें प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया गया है। और सेल्फी के लिए यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इस फ़ोन में इस्तेमाल किया गया है। इस फ़ोन का कैमरा दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा लगेगा, आप इस फ़ोन के कैमरा से अच्छे वीडियोस और फोटोज़ ले सकते हो। बैटरी की बात करें तो बैटरी के मामले में भी ये फ़ोन कम नहीं है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको इस फ़ोन में देखने को मिलती है, साथ ही साथ 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। और बॉक्स के अंदर ही आपको 33 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है, जो आपके फ़ोन को काफ़ी तेज़ी से चार्ज कर देता है। इसके अलावा फ़ोन में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाता है, सभी बेसिक सेंसर्स देखने को मिल जाता है। फ़ोन एंड्रॉयड 10 और MIUI 12 के ऊपर दोस्तों रन करता है और इसमें आपको एंड्रॉयड 11 का अपडेट भी देखने को मिल जाएगा। आपको ये फ़ोन 15000 का भी मिल रहा है दोस्तों। अगर आप बैंक ऑफर लगा के देखो तो लगभग ये फ़ोन आपको 14000 के आसपास का मिल सकता है। दूसरा फ़ोन हमारे लिस्ट में Realme Narzo 30 Pro 5G है। अगर 15000 की रेंज में आपकी मेन प्रायोरिटी 5G है तो फिलहाल के लिए ये सबसे बेस्ट चॉइस है। लुक वाइज फ़ोन दोस्तों अच्छा लगता है, पीछे पॉलीकार्बन बॉडी आपको देखने को मिल जाती है, साथ ही साथ ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है। फ्रंट की बात करें तो इस फ़ोन में 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D panel का इस्तेमाल किया गया है, जहाँ पे आपको फास्ट 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। इस फ़ोन की परफॉर्मेंस आपको काफ़ी दमदार देखने को मिलेगी। इस फ़ोन में MediaTek Dimensity eight का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें आप अगर गेमिंग करेंगे तो आपको गेमिंग एक्सपीरियंस और डे टू डे यूज़ में मल्टीटास्किंग में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। परफॉर्मेंस इस फ़ोन की काफ़ी तगड़ी होने वाली है। इसमें दो वेरिएंट है, छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी स्टोरेज और आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। कैमरास की बात करें तो ठीक ठाक कैमरा सेटअप आपको इस फ़ोन में देखने को मिल जाता है। पीछे ट्रिपल कैमरा का सेटअप है। प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आपको देखने को मिलता है। और सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। कैमरा इस फ़ोन का अच्छा है लेकिन बहुत अच्छा नहीं है। बैटरी लाइफ की बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको इस फ़ोन में देखने को मिलती है। थर्टी वाट का फास्ट चार्जिंग भी इस फ़ोन में आपको देखने को मिल जाता है। फ़ोन काफ़ी तेज़ी से चार्ज हो जाता है। फ़ोन में एंड्रॉयड टेन और रियलमी you आई देखने को मिलता है। बाकी ये फ़ोन में भी आपको एंड्रॉयड इलेवन का अपडेट देखने को मिल जाएगा। बाकी फ़ोन में dedicated micro SD card slot नहीं है। अगर अभी आप इस फ़ोन की प्राइस देखोगे तो ये फ़ोन जो है साढ़े पंद्रह हज़ार के आसपास का मिल रहा है और साथ ही साथ आपको ऑफर भी देखने को मिल जाता है बैंक का। तो बैंक ऑफर के साथ अगर आप ये लेते हो तो लगभग आपको चौदह हज़ार, साढ़े चौदह हज़ार के आसपास का ये फ़ोन पड़ जाएगा। ओवरऑल ये पंद्रह हज़ार की रेंज में मिलने वाला सबसे तगड़ा फाइव जी फ़ोन है। उसके बाद दोस्तों हमारे लास्ट फ़ोन की बात करते हैं, वह है रियलमी सेवन प्रो। इस फ़ोन में आपको काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। सिक्स पॉइंट फोर इंच का full H D plus super AMOLED display है। बैक पैनल हालांकि पॉलीकार्बोनेट का आपको देखने को मिल जाता है। डुअल स्टीरियो स्पीकर का इस्तेमाल किया गया है जो कि आपको काफ़ी बढ़िया साउंड क्वालिटी देता है। ये फ़ोन पैंतालीस एम एच की बैटरी के साथ आता है, जहां पे आपको 65 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। इसके अलावा इस फ़ोन में आपको कैमरा जो है काफ़ी अच्छे मिलते हैं। रियर साइड में क्वाड कैमरा का सेटअप है, जिसमें प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिलता है। सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और मैं ये फ़ोन पर्सनली यूज़ किया हूँ दोस्तों। सेल्फी कैमरा इसका उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन रियर कैमरा काफ़ी अच्छा है। बाकी इस फोन में आपको एंड्रॉइड 10 और रियलमी यूआई देखने को मिलता है। एंड्रॉइड 11 का भी अपडेट आ चुका है इस फोन में। और इस फोन का जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी, जिसमें आप काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हो। इस फोन की कीमत ज़्यादा है दोस्तों, लेकिन ऑफर में ये फ़ोन जो है पंद्रह हज़ार के आसपास आपको देखने को मिल जाता है बैंक ऑफर के साथ में। तो इस फोन को भी दोस्तों आप चूज कर सकते हो। तो ये थे दोस्तों तीन पावरफुल फ़ोन जो आपको पंद्रह हज़ार की रेंज में काफ़ी दमदार चीज़ें देते हैं। अभी भी अगर आप कंफ्यूज हैं पंद्रह हज़ार में कौन सा फ़ोन लेना है तो मैं आपको बता दूँ, अगर आपको फोर जी फ़ोन ही चाहिए तो Redmi Note ten S ले सकते हैं या फिर Realme 8 की तरफ देख सकते हैं आप। और अगर आपको 5G चाहिए तो फिर आप Realme Narzo 30 Pro 5G के साथ जा सकते हैं। I hope कि इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू.